ट्वीन्स प्रेग्नेंसी में सिंगल प्रेग्नेंसी की तुल्ला में आईरन की कमी से होने वाले एनिमिया की संभाबना 2.4 से लेकर 4 गुना तक अधिक हो जाती है। ट्वीन्स प्रेग्नेंसी में आईरन की डिमांड बहुत जादा ही भढ़ जाती है। सिंगल प्रेगनेंसी की तुल्ला में ट्वींज प्रेगनेंसी में जो आईरन की आवशक्ता होती है वो 1.8 गुना तक अधिक हो जाती है और आपकी बॉड़ी में जो प्रेगनेंसी के दौरार हीमोग्रोबिन का जो लेबल होना चाहिए वो 12 से उपर होना चाहिए अगर 12 से नीचे जाता है तो आपको अपनी खिलाई बिलाई पर विशेज ध्यान देने की जरुवत है क्योंकि आपकी बॉड़ी में आइरन की कमी तीन बज़े से होती है एक होती है आइरन की बज़े से दूसरी होती है फॉलिक एसिद की बज़े से और टीसरी होती है बिटामिन बी ट प्रेगनेंसी के दौरान आयरं की प्रतिदिन 27 मिलीग्राम तक जरूरत होती है जो कि बिना प्रेगनेंट महिला की तुल्ना में 9 मिलीग्राम तक अधिक होती है प्रेगनेंसी के दौरान जब आप अपनी डाइट में अच्छी मात्रा में आइरन नहीं लेती है आपकी बॉडी में जो आइरन का भंडार होता है वो धीरे धीरे खतम होने लगता है जिस वजे से आपकी बॉडी में आइरन की कमी हो जाती है आपको आईरन की कमी से होने बाला एनीमिया भी हो सकता है एनीमिया का मतलब होता है कि आपकी बोडी में ब्लड की मात्रा का कम हो जाना अब हम आपको एनीमिया के लच्षड बताने वाले हैं आपको बहुत जादा थकान लगना और बहुत जादा कमजोरी लगना एंड आपका सरदर्ध होना और आपकी बॉडी में एनरजी की कमी होना एंड आपका सरीर का पीला पड़ जाना नापुनों का पीला पड़ जाना आपके दिल की धड़कन बहुत तेजी से धड़कना एंड आपको सांत लेने में भी तकलीफ होना आपकी पूरी बॉडी में बहुत ज़ादा सूजन आ जाना और आपको बहुत ज़ादा चक्कर आना और किसी भी काम में अच्छे से ध्यान ना लगा पाना इन में से कुछ लच्छड आपकी ट्वीन्स प्रिगनेंसी के भी लच्छड होते हैं इतलिए आपको अपने फर्स, सेकेंड और थर्ड तीनों ट्राइमिस्टर में ब्लड टैस जरूर कराना है तब ही आपको किलियर होगा कि आपके जो ये लच्छड है वो एनेमिया की के साथ होने के बहुत जादा चांस हो जाते हैं जो की ट्वीन्स प्रिगनेंसी में आलरेडी रहते हैं और आपके बच्छे में भी एनेमिया की कमी हो जाना और आपके बेबी का डबलमेंट बहुत ही देरी से होना दिलीवरी के बाद होने बाले डिप्रेशन के बहुत बाटी में आरन की कमी हो रही है तो आपको इस पर बहुत ही जाना ध्यान देने की जरुवत है, और मैं आपको एक बाद किलियर करदूं कि आपको पूरी कोशिश करनी है, अपनी बाडी में आरन की जो कमी है उसको आप जो है अच्छी डाइट लेके ही पूरा करें, आपको आ पत्रा में आयरन के सप्लीमेंट लेती है तो आपको कबज और मतली की भी समस्या हो सकती है अब ट्वीज प्रिंगेंसी के दौरान जो भी आयरन के सप्लीमेंट लेती है आप अपने डॉक्टर से पूछ कर ही उसको लेना स्टार्ट करें और अगर आपको आयरन के अपने डॉक्टर को बताएं तो डॉक्टर आपको जो है चेंज करके भी सप्लिमेंट्स दे सकते हैं इससे आपको कबज की समस्या भी नहीं होगी अब हम बात करते हैं डाइट के बारे में आपको गहरे रंगी हरे पत्तेदाल सब्जियां जादा से जादा लेनी है जैसे कि ब्रॉकली एंड बीन्स और इसके लाबा आप ड्राइफ रूट्स भी ले सकती हैं जिनमें आप काजू, बादाम, पेस्ता, अंजीर, किस्मिस इनका सेवन जरूर करें क्योंकि इनमें बहुत ही अच्छी मात्रा में आइरन पाया जाता है आप जो है चुकंदर, टमाटर, गाजर, जामुन, पका हुआ अम्रूद, आप गुड और मूमफली के दाने, केला, सेब, अनार और अनाच में ओर्स हैं, सारे बेजी टेबल्स डाल के दलिया बना लें नमकीन और आप ब्राउन राइस एंड आप होल गिरें ब्रेट का भी सेवन जादा से जादा जरूर कर आप डेली जो है बदल बदल कर चीजों का सेवन करें, इसके अलाबा आप घर पर बना कर कुछ जूस ले सकती हैं, जैसे कि सबसे पहला है आप जुगंदर का जूस ले सकती हैं और दूसरा आप पालक और टमाटर को अच्छे से ग्राइंड करके एक गिलाज जूस बना ले एंड उसमें थोड़ा सा नीबू डाल के बिलकुल पी सकती हैं और अगर आपको कच्छे पालक का टेस्ट पसंद नहीं है तो आप जो है पालक को बॉइल करके उसका सूप बना सकती हैं मतलब आप किसी भी तरीके से ले बट आपको जादा से जादा मात्रा में लेना है आप कीवी फल और नीबू का सेवन जरूर करें अगर हो सके तो आप एक कीवी फल डेली खाए इससे आपको बहुत ही जादा फाइदा मिलेगा और आप जो है टमाटर का जूस भी ले सकती हैं इसके अलाबा आप जो है अंजीर चाहे ऐसे भी खा सकती है या पिर आप जो है अच्छी मातरा में आइरन होता है और आप रैड मी और चिकन का भी सेवन कर सकती है डॉक्टर आपको फॉलिक एसिड एड आइरन और विटामिन बी ट्वैल की टेपलेश देते हैं वो आपको रेगुलर नेने है और आपको पानी बहुत ही अच्छी मातरा में पीना है अग अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं एड वीडियो पसंद आया तो प्लीज एक लाइक जरूर करजें एड चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले साथ ही में बल आइकन तबा दे ताकि मेरे हर वीडियो का नटिपिकेशन आपको V réseτε ओमोय अईको चाहे बल एड चाहे बल आपक लाँ जाल करें उ एक लिएश मेले हर अपको बला कर लेक साथ हो आपको बला कर दो आपको मेले हर आपको बला कर दो नट दो आउसन हो चैनल एक लेग।